तो हेलो दोस्तों, Indian Army के द्वारा देखो नई भर्ती का नोटिफिकेशन है जारी हो चुका है। अब जो भी Indian Army के अंदर भर्ती होना चाहता है तो इस वीडियो को कंप्लीट पूरा देख लेना। ये भर्ती किस लिए निकल के आई है, कौन इसमें फॉर्म फिल कर सकता है। देखो Indian Army के द्वारा जो टेस्ट होता है Tes 51 भर्ती 2023 का नोटिफिकेशन है जारी हो चुका है। Indian Army के द्वारा जो टेक्निकल एंट्री स्कीम भर्ती 2023 का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, इसमें 19 पद निकाले गए हैं। ऑनलाइन आवेदन है वो रखे गए हैं। आवेदन है वो शुरू हो चुके हैं 13 अक्टूबर से। ऑनलाइन आवेदन जो भी स्टूडेंट फॉर्म फिल करना चाहता है 13 अक्टूबर से ऑनलाइन आवेदन है वो शुरू हो चुके हैं। अब देखो आप इसमें फॉर्म फिल करना चाहते हैं जो टेक्निकल एंट्री स्कीम भर्ती के लिए, तो इसके लिए आपकी क्वालिफिकेशन है वो क्या मांगी गई है फॉर्म फिल करने के लिए, कौन इसमें फॉर्म फिल कर सकता है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। आपकी एज लिमिट है वो क्या रखी गई है, इसमें एप्लीकेशन फीस है वो कितनी लगेगी, क्वालिफिकेशन है वो क्या रखी गई है फॉर्म फिल करने के लिए, तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को कंप्लीट पूरा देखना और आपका सिलेक्शन प्रोसेस है वो कैसे होगा। अब हमारे स्क्रीन के ऊपर चलते हैं, पूरी जानकारी आपको बताता हूँ इस भर्ती से। देखो वीडियो को पूरा देख लेना, पूरी जानकारी बताऊंगा। और वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया। अब हमारे स्क्रीन के ऊपर चलते हैं, आपको पूरी जानकारी बताता हूँ Indian Army के द्वारा जो भर्ती जारी की गई है। तो दोस्तों आ चुके हैं अब स्क्रीन के ऊपर देखो Indian Army Tes 51 recruitment 2023 की जानकारी आपको मिलने वाली है। ये न्यू भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया Indian Army के द्वारा Tes 51 recruitment 2023। अब देखो इसके लिए फॉर्म कौन फिल कर सकता है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। देखो जो बोर्ड है Indian Army के द्वारा इस भर्ती का नोटिफिकेशन है वो जारी किया गया है। इसमें जो पोस्ट रखी गई है, जो army Tes 51 course होता है वो इसमें पद रखा गया है Indian Army के द्वारा। अब देखो आगे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, इसमें पूरी जानकारी बताने वाला हूँ कितने पोस्टें रखी गई है और इसके लिए कौन फॉर्म फिल कर सकता है। अब देखो इसमें जो पोस्टें रखी गई है 19 पोस्टें रखी गई है। जॉब लोकेशन है, जो भी ऑल इंडिया का स्टूडेंट है, किसी भी राज्य का स्टूडेंट है, वो फॉर्म फिल कर सकता है Indian Army Tes 51 recruitment के लिए। अब देखो इसमें आपका एग्जाम नहीं लगेगा इस भर्ती के लिए। Indian Army के द्वारा जो Tes 51 जो एस एस बी डेट है अभी अपडेट शो होना है, जो आपका इसमें इंटरव्यू वगैरह लिया जाएगा, इसमें किसी प्रकार का आपका कोई एग्जाम नहीं लगेगा। अब देखो इसमें बात करते हैं कि जो फॉर्म है वो कब से स्टार्ट है और कब तक फॉर्म भरे जाएंगे। Indian Army Tes 151 recruitment के लिए जो स्टार्टिंग फॉर्म है वो 13 अक्टूबर 2023 से शुरू हो चुके हैं। अब जो स्टूडेंट फॉर्म फिल करना चाहता है वो फॉर्म भर सकता है। फॉर्म है शुरू हो चुके हैं 13 अक्टूबर से। फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो रखी गई है 12 नवंबर तक आप फॉर्म भर सकते हैं। 12 नवंबर रखी गई लास्ट डेट फॉर्म फिल करने की। अब देखो आगे बात करते हैं इसमें वैकेंसी डिटेल। अब देखो इसमें एक पद रखा गया है Indian Army के द्वारा, जो Indian Army 10+2 Tes 51 course होता है उसके लिए 19 पद वो रखे गए हैं। वैकेंसी डिटेल इस प्रकार से रखी गई है Tes 51 recruitment के लिए। आगे इसमें बात करते हैं, देखो इसमें एप्लीकेशन फीस वो कितनी लगेगी फॉर्म फिल करने के लिए। किसी भी कैटेगरी का स्टूडेंट है, चाहे वो जनरल हो या ओबीसी हो या ई डब्ल्यू एस हो, टी जी टी, किसी भी प्रकार की कोई आवेदन फीस वो नहीं रखी गई है। किसी भी कैटेगरी का स्टूडेंट है, चाहे वो S S T P W D हो, यानी आपका किसी भी प्रकार का एप्लीकेशन फीस है वो नहीं ली जाएगी।
आगे बात करते हैं, देखो इसमें एज लिमिट है वो क्या रखी गई है। अब जो स्टूडेंट इसके लिए फॉर्म फिल करना चाहता है उसके लिए एज लिमिट है वो क्या रखी गई है आयु सीमा। Indian army technical entry scheme भर्ती 2023 के लिए अभ्यर्थी की जो आयु है वो 2 जनवरी 2005 से 1 जनवरी 2008 के मध्य होनी चाहिए, जबकि दोनों तिथियां उनको सम्मिलित की गई है। यानी 2 जनवरी 2005 से लेकर 1 जनवरी 2008 आपकी जन्म होना चाहिए। एज लिमिट अब इस प्रकार से रखी गई है। आगे देखो इसमें बात करते हैं क्वालिफिकेशन वो क्या रखी गई है फॉर्म फिल करने के लिए। Indian army technical entry scheme भर्ती 2023 के लिए अभ्यर्थी फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ सब्जेक्ट में न्यूनतम 60% अंक होने चाहिए। 60% आपके अंकों के साथ आपने 12वीं कक्षा पास उत्तीर्ण किए। इसके साथ ही जी मेंस में 2023 में होना चाहिए, तभी वो फॉर्म फिल कर सकता है स्टूडेंट। देखो अभ्यर्थी फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ सब्जेक्ट के अंदर आपके न्यूनतम 16% यानी परसेंट मार्क्स अंकों के साथ आपने पासिंग की है, बारहवीं ट्वेल्थ पासिंग की है, वो स्टूडेंट इसके लिए फॉर्म फिल कर सकता है। आगे बात करते हैं, देखो इसमें आपका सिलेक्शन प्रोसेस है वो किस प्रकार से होगा। अब सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं, Indian army T S fifty one recruitment के लिए देखो आपके किसी भी प्रकार का कोई इसमें एग्जाम नहीं लगेगा। डायरेक्ट देखो शॉर्ट लिस्टिंग होगी, यानी आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो जारी की जाएगी। अब जिसका भी नाम उस मेरिट लिस्ट में आता है उस पीडीएफ फाइल में आएगा, उनका देखो एसएसबी इंटरव्यू होगा, उसके बाद में अपने डॉक्यूमेंट्स वो वेरीफाइकेशन होंगे, फिर आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। तो इस प्रकार से ये सिलेक्शन प्रोसेस रखा गया है। आपको देखो अप्लाई करना है Indian army T S fifty one recruitment के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई करने के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा हूँ, Telegram Channel या WhatsApp Group से ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको अप्लाई करने की लिंक मिल जाएगी Indian army T S fifty one recruitment की। अगर आपको इसकी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी, आपको ये भर्ती की जानकारी आपको अच्छी लगी, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक लेना, साथ पास में जो बेल आइकन उसे भी ऑन कर लेना, ताकि जो भी नई भर्ती आए उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच सके।